हेलो फेंस आज मैं आपको मॉंस्टर ये 2014 की कोरियन थ्रीलर मूवे एक्स्प्रेंग करने वालो ये एक सिरियल किलर से रिवेंज लेने की एक स्टोरी है इसमें जादा कुछ स्पोईलर ना देत हो है डारेक्ली स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमें बॉक्स्वोन दिखाई गही है ये एक बाजार में सबजिया सेल करती है बॉक्स्वन दर्रस टुपिड होती है और भोली भी होती है अबनोर्मल की तरह ही ये गारेक्टर हमें दिखाया गया है इसे बहुत सारी चीजे समझ में नहीं आती है यह जब छोटी थी तब इसकी मदर ने इसे गिरा दिया था इसकी वज़े से ऐसे हो गई है इसकी ग्रैंड मदर थी पर ये भी इसको छोड़ कर चली गई है इसकी ग्रैंड मदर हमें हेवन से बाते करते हुए दिखती है और कहती है कि मैं तुम्हारे लिए वरी करती हूँ बॉक्सोन सबजिया सेल करती है और अपनी चो लीटल सिस्टर है इसके एजुकेशन के लिए पैसे वेगरा इकटा करती है इसके बाद नेक सेन में हमें एक सांग दिखाया गया है वो एक बड़े बिजनेसमैन की यहाँ मीटिंग के लिए आया हो होता है यह जो बिजनेसमैन होता है यह उससे कहता है कि मुझे एक ट्रिबल हो चुका है मेरे जो फैक्टरी थी, वहाँ एक वर्कर काम करती थी फैक्टरी में उसे कम पैसे मिल रहे थे इसलिए उसने स्ट्राइक की, बहुत सारे लोगों को बढ़ गया मैं उसे समझा रहा था, पर वो मान नहीं रही थी तो जारा जहापण मैंने उसे मार दिया उसने रेकॉर्ड कर लिया था, अब ये रेकॉर्डिंग मुझे दिखा कर, ये मुझे ब्लैक्मेल कर रही है 300,000 डॉलर से माँग रही होती है इक सांग जो होता है, इसके financial situation अच्छी नहीं होती इसके wife को एक बार में काम करना पढ़ रहा होता है इसे 300,000 डॉलर सुनकर बहुत यालग लगता है बिजनेसमेन फिर इक सांग को कहता है ये जो पैसे है, ये उस लड़िये को जा कर दे कर आओ मैं इन पैसो को लेकर किसी को भी ट्रस नहीं कर सकता इक सांग भी इस काम के लिए रेडियो हो जाता है पर इस पैसो से अपने जो लोन उसने लिए होते है ये वो पे कर देता है अब हमें इक सांग का एक बचपन का सीन दिखाया गया है ये घर के उपर के स्टोरेज रूम में बिठा हुओ है अपने फादर से डर कर वहाँ हो है उसके फादर ने उसे बहुत मारा है वहाँ फिर उसका छोटा प्रदर आता है उससे बुचता है क्या तुम चाहते हो कि मैं उसे मार दू क्या फिर तुम मेरे साथ खेलोगे इक सांग उसे बहाँ से निकल जाने के लिए बोलता है उसे थोड़ा सा भी सिरियस ही नहीं लेता थोड़े टाइम बाद एकसां अपने फादर की स्क्रीम सुनता है जाज़ों उसका छोटा प्रदर था इसने उसके फादर को मार डाला था अब नेकसीन में हमें टीसू दिखाए चाता है यह इकसान का ही छोटा पदर है यह हमें रात में माती के पॉर्ट्स बनाता हो दिखता है इसके शरीर पर बहुत सारे टैटू इसने बनाय हुए होते है टैटू बनाते हो खुल निकलता है पर यह कुछ फील नहीं करता अब नेक सिन में हमें फिर से बॉक्स उसके बाजार में दिखाई कही है जिस स्पोर्ट पर सबजी यह सेल करती है यह स्पोर्ट किसी और का है जिसका है स्पोर्ट है इसने कुछ आदमी भेज़े होते हैं यह स्पोर्ट खाली करवाने के लिए यह वहाँ से जाने रही हूती है यह सबको कहती है, यह मेरी ग्रैन्ट मा का था यह मुझे मरने से पहले देखर कही थी मैं नहीं चोड़ सकती यह अपना स्पॉट नहीं चोड़ रही हूती तो एक आदमी इसे उठाता है और बाहर भेटता है ये भागते भागते आती है एक सबजी रही थी है और असके सर पर फोड़ते थी है जब शाम हो जाती है तब उसकी छोटी सिस्टर स्कूल से आ रहे होती है और ये दोनों हिल पर मिलती है उसकी छोटी सिस्टर उसे मलम पट्टी करती है और समझाती है कि ये हमारा स्पॉट नहीं है ये जो लैंड है एक्चुल में दुसरा कोई ओन करता है तुम्हें इनके पीछे नहीं लगना चाहिए पर बॉक्सों नहीं पता है कि ये स्टुपिड है तो इसे ये समझ में नहीं आता अपना जो लॉजिय होता है ये ग्रैंड मदर ने मुझे लैंड दी है इसे पर वो अडी रहती है अब नेक्सिन में हम दिखता है ये एक्चान अपने बदर टीसु को कॉल करता है टीसु कहता है कि बहुत समय बात तो ने मुझे कॉल किया है इक्सान उसे एक बार में बुला रहा होता है ये दोनों फिर वहां मिलते है इक्सान टीसु से कहता है कि एक लड़की है जो हमें ब्लैकमेल कर रही थी इसे तुम्हें मारना है यह जौब उसे देना चाहता है टीसू कहता है कि यह बात साल गुजर चुके है तुमने अपना फोन वेगरा सब कुछ बदल दिया था और अचनक तुम मुझे कॉंटेक्ट कर रहे हो इकसान कहता है कि मैं बहुत ही सौरी हूँ जाने तो यह काम तुम मत करो जिस बारे में बेटे हुए होते है यहाँ कुछ कुस्टमर होते है जो बहुत ही लौड होते है इकसान को इस से तगलिफ हो रही होती है तो बहुत ही जोर से टीसू कहता है कि यह कौन बास्टर है जो इतनी जोर से बात कर रहे है जो आदमी जो इसे बात करा होता है, वो अब यहां आ जाता है वो टीसू के उपर हाथ रखता है तो टीसू उसमा बहुत ही चीड़ जाता है चॉप स्टिक्स लेता है और इसके गले में डालकर इसका मरडर कर देता है इस आदमी के साथ जो भी सब लड़किया होती है इनको भी वो मार देता है जैसे कुछ भी नहीं हुआ इस तरह से अपने ब्रदर से वो बात करने लग जाता है वो कहता है कि मदर केसी है अपने मदर के लिए एक सांग को कुछ पैसे हो देता है मदर के विटामिन्स के लिए ये पैसे उसे देता है इसके बाद हमारा next main character नानी दिखाई गई है नानी के घर पर उसके landlord आती है वो कहती है कि तुम्हाई sister कहा है नानी और उसके sister ने बहुत दिनों से अपना रेंड पेनी किया है ये लॉंडर उसे कहती है कि अगर तुम्हें पेनी किया तो मैं तुम दोनों के घर से बाहर निकाल दूँगी नानी कहती है कि मेरे sister अब घर पर नहीं है थोड़ी देर बाद उसे आने के लिए कहती है जब ये घर में आती है तो उसकी sister वही होती है अंदर जाकर अपने sister को ये सब वह बता देती है sister उसे पुछती है कि तुम्हारे तीन विचेश क्या है मुझे बताओ नानी कहती है कि मुझे अपना डॉक जाए और एक अपने घर में तुम्हारे साथ मुझे रहना है नानी की sister बोलती है कि ये सब सच हो सकता है एक्चल में जो sister ये ही business man को black milk कर रही थी अब business man 300,000 डॉलर्स इसे देने वाला है तो इसे वो घर वेगरा buy कर सकती है अब थोड़े दिर बाद फिर से दरवाजा खट-कड़ाया जाता है और इस बार यहाँ tissue होता है अगर तुमने ये दरवाजा बन कर दिया तो मैं तुम्हें मार दूँगा पहले भी business man ने कुछ आदमियों को भेज कर इसे डरानी की कोशिश की थी पर ये डरी नहीं थी इस बार भी उसे वैसे ही लगता है और डॉर बन कर लेता है टीसू बहुत ही fit और intelligent होता है ये दिवार कुद कर अंदर आ जाता है नानी अंदर के room में बरतर मांज रही होती है तभी इसके कुछ आवाजे सुनाई देती है ये जब दरवाजा कुलती है तो टीसू उसके सामने होता है इसकी सिस्टर को उसने मार दिया है और इसकी dead body इसे दिखती है ये सीन खतम हो जाता है रात में टीसू ड्राइव कर रहा है ये हमें दिखता है उसके ब्रदर का call आया होता है ये अपने ब्रदर को बुचता है ये जो सब पैसे थे इसका तुमने क्या क्या था अपनी financial situation ब्रदर उसको समझाता है वो कहता है कि मेरे पास कोई option नहीं था इसू कहता है कि तुमारी वज़े से सब मैस हो चुकी है ये फिर घर आता है नानी को भी घर लिकर आता है एक wine की bottle निकालता है और से glass में बरता है वो कहता है कि अब हमें एक game खेलेंगे जब तक मैं bottle खतम नहीं कर देता तब तब मैं यही रुकूंगा और तुम यहाँ से भागोगी अगर तुमने किसी से help ली तुमें उन्हें भी मार दूँगा तुम अगर छुपगी और मैं अगर तुमें ढोड़नी पाया तो तुम बच जाओगी यह फिर glass पूर करता है और नानी भागने लग जाती है अब next scene में हमें फिर से boxon और उसकी sister दिखाई गई है boxon आज बहुत ही दुखी होती है क्योंकि उसका spot up जाने वाला है boxon की sister से कहती है कि अब मैं बहुत पढ़ने वाली हूँ higher education के लिए मैं sea wall में जाओंगे वहाँ में अच्छे से degree लूँगे और हम दोनों अच्छे से रह सकेंगे हम पूर है इसलिए हमें सब तकलिफ देते है मैं बहुत जादा पैसे कमाऊंगे और हम reach हो जाएंगे boxon केती कि तुम चली जाओगी तो मैं आके लिए पड़ जाओगी मैं भी तुमारे साथ आओँगी floor shift करूँगी, खाना पकाऊंगी, कुछ भी करूँगी पर तुमारे साथ ही रहूँगी उसके sister कहेती है कि यह possible नहीं हो पाएगा पर boxon सुनी नहीं रही होती इस पर इन दोनों में एक healthy fight हो जाती है यह दोनों फिर हसने लग जाते है और इस दुसरे को hug करते है भागते भागते नानी इनके घर आ जाती है इसे यह सब question पुछते है तुमारा घर का है तुमारे parents का है पर इक कुछ बोलने रही होती है इसे डिनर देते है बाद में नानी कहती है कि इसकी sister है अब इसे ढूडने वाली होती है रात में नानी इनके साथ ही सोती है एक दिन जब सुबा होती है तो boxon की sister नानी को सिटी में लेकर जाने वाली होती है यह सब जाने के लिए निकलते है पर boxon की sister अपना जिम का खुल जाती है वो boxon को घर जाने के लिए बोलती है और फटाक से उसे लाने के लिए कहती है जब रस्ते से जा रहे होते है बहुत साथा fog वा होता है इस fog में ही नानी को टी सून दिखता है यह फिर भागने लग जाती है boxon की sister नानी को डिफेंट करती है इसलिए टी सून उसका गला दबाता है boxon जब जिम के कबड़े लेकर आती है तब देखती है कि वहाँ कोई भी नहीं है उसे जंगल में से आवाज आती है वहाँ भागते भागते चाती है टी सून उसके sister को मारने वाला होता है तब एक पत्थर लेती है उसके सर में डाल देती है अपनी sister को लेकर भागते भागते एक field में आ जाती है वहाँ उसे नीचे रख देती है गईसिदर केती है, कि अभी मैं हेल्प लेक著 हूँ, वो पुल्िस को कॉल लगाने वाली होती है, ॵो पुल्िस को कॉल करनी के लिए जाती है, और वापस आती हैट तूँ हुआ है, टिसू ने उसकी सिस्टर को ढूंड़ लिया ओता है, नेको पूली में होता है, इक सांग गै लिए कर जाओ, यह उसे मार देगा बॉक्सोन के वार पर पुलिस आती है वो बहुत ही रो रही होती है कि उसकी सिस्टर उसे मिल नहीं रही वो जब सिच्वेशन थी यह सब उसे पता थी है यह स्टूपीड लगती है तो पुलिस इस पर बिलिव नहीं करती यह बोलने बोलने में यह भी कहती है कि उन दोनों की फाइट हो चुकी थी बॉक्सों से कहती है, जनरली ऐसे ही होता है कि फाइट होने पर यह खुद ही चले चाते है तो मैरी सिस्टर भी खुद से ही चली गई होगी इस पर बिलिव नहीं करते होए वहाँ से चले जाते है अब एकसांग टीसू के पास आ जाता है एकसांग टीसू से पुछता है कि फोन का है टीसू कहता है कि वो मर चुकी है पर उसका फोन मेरे पास नहीं है जो उसकी चोटी सिस्टर यानि की नानी के बारे में बताता है कि वो भाग गई है इसका ब्रदर इस पर छिर जाता है कहता है यह वही फोन दो इंपोर्डन था और यह चोटी लड़की अगर किसी को भी कुछ भी बता देगी तो हम सब ड्रबल में आ सकते है टीसू कहता है कोई प्रॉलम नहीं होगा मैं उसे मार दूँगा टीसू उस आदमी को मार कर भार आता है इक सान चाकू लेता है और उस पर चलाने वाला आता है टीसू वो रोक लेता है टीसू एक सेकंड सोचता है और बोलता है कि जाने तो यानि कि वो अपने ब्रदर को नहीं मारने वाला वो कहता है कि चलो मदर के बाश जाते हैं कुछ खाना खा कराते हैं इनकी मदर का एक रेस्टारन उड़ता है और वहाँ अब ये सब खाना का रहे हैं अपनी मदर को उसके वैटामिन्स के लिए जरा पैसे भी वो दे देता है इनको और एक चोटा प्रदर होता है को कहता है कि इसकी पड़ाई कैसी चल रही है टीसू की मदर उसके चोटे प्रदर के लिए बहुत ही प्राउट होती है यह लोयर बनने वाला होता है टीसू ने अपने ब्रदर के लिए भी अच्छा सा एक मोबाई लाया हुआ होता है ये डीनेर फिर सीरियस हो जाता है टीसू अपने मदर से कहता है कि क्या तुम्हें याद है कि जब मैं छोटा था तीन दिनों के लिए तुम मुझे एक कमरे में बन करकर रखती थी मैंने चोरी की है इसा तुम्हें लगता था ये पैसे हमेशा एक सांग नहीं लिये थे ये केकर फिर टीसू वहाँ से चला जाता है नेकसिन में हम दिखता है कि बॉक्सू एक ओल्ड लेडी के पास आई हुई है बॉक्सू के लगता है कि इसमें जरा पावर है और उसकी सिस्टर का है इसकी लोकेशन उसे बढ़ा सकती है ये लेडी फिर एक जगा पर पॉइंट करती है ये वोट्स में से घूमती है कि इसकी सिस्टर उसे कही भी नहीं मिलती रात में इसे सबना आता है इसमें इसकी सिस्टर उसे पता रही है कि हो मर चुकी है नानी फिर घर आ जाती है बॉक्सोन उसे पुछती है मेरी सिस्टर का है यह आदमी कौन था जो तुम्हें मारना जाता था उसकी सिस्टर उसे मिलने रही तो बॉक्सोन रोने लग जाती है यह लेणके फिर के ही थी है कि मेरी भी sister को इसने मार दिया है यह उसके घर पर मुझे लेकर गया था मैं वहाँ से भाग कर यहाय आई थी बॉक्सन के थी कि मुझे उसके घर लेकर चलो बॉक्सन उस old lady के पास आती है उससे poison लेती है इस old lady ने अपने ही पती को इस poison से मार दिया होता है वोक्सोन फिर चाकु से practice करती है कि टीसोन को कैसे मार सकती है यह दोनों woods में जाते हैं और नानी को कुछ location समझ में नहीं आ रहे होती है वोक्सोन उस पर चीर जाती है वो से बहुत मारती है थोड़ी देर बाद इसे ही बुरा लगने लग जाता है कहती है कि मैं बहुत ही sorry हूँ मज़े तुम्हें नहीं माना चाहिए था नानी भी रोने लग जाती है और एक दूसरे खौक करती है यह फिर थोड़ी देर बाद टीसो का घर होता है यह डोन लेते है नारी घर के बाहर ही बैटती है टीसो अगर आ गया तो इसके खबर देने का कामबू करने वाली होती है बॉक्सोन फिर बेस्मेंट में आती है यहाँ बहुत सारे माती के पॉट्स बनाए होते है एक्च्वल में टीसो जब किसे को मार देता है तब उसको जला कर उसकी एशेस से यह माटी के पॉट्स बना देता है बॉक्सोन के सिस्टर के साथ भी इसने यही किया होता है यहाँ बहुत सारे पॉट्स हमें दिखते है और इस पॉट्स के पास नाम होते है यानि इन सब लोग को इसने मार दिया है बॉक्सुन की सिस्टर का पॉट भी यहाँ वो दिखती है जब वे बैस्मेंट में होती है तब ही टीसुन आ जाता है नारी फिर खेड़के से आवाज लगाती है बॉक्सुन ने जो पॉजन लाया होता है यह टीसुन के पानी वो मिला देती है और घर में ही छुप जाती है टीसु घर में आता है थोड़ी आवाज वसे सुनाई देती है खेड़के से देखता है तो नारी को स्पॉट कर लेता है नारी भागती है जंगल में छुप जाती है पर उसे पकड़ी लेता है वो से घर लेकर आता है और बर्नर में रख देता है उसे अब जलाने वाला आता है नारी के थी है कि फ्लीज मुझे मन मारो जो फोन तुमें चाहिए इसकी लोकेशन मुझे पता है नारी और टी सुन फिर दोनों गाड़ी में बेटते है नारी एक पेपर पर लोकेशन लिखती है और बॉक्सोन के लिए पीछे छोड़ कर जाती है बॉक्सोन को भी लोकेशन मिल जाती है टी सुन और नारी दोनों स्टेशन पर आते है वहाँ से जो फोन होता है एक लोकर से निकाल लेते है वहाँ बॉक्सोन आ जाती है इसके जो सब पैसे होते है यह टैक्सी वाला ले प्रदर्स अब जब फाइट करें तो नानी वहाँ से भाग जाती है और बॉक्सोन के पास आ जाती है बॉक्सोन और ये दोनों भागने लग जाते है टीसून भी इसके बीजे भागता है ये कुछ बॉक्सोन को कॉल लगाता है ये इसे भी प्रैकमेल करने वाला होता है टीसू से नारी और बॉक्सोन ये दोनों भीचा चुड़ाती है और आप स्ट्रीट पर होती है इन्हें बहुत ही भूग लगी होती है पर इनके पास पैसे नहीं होते भूग लगकर एक सुन बैट जाती वो कहती है आप में नहीं चल सकती है और पोक्सण के पास आती है जोकोग में एक, थो यह पहुद्ध ँछ से तो बहुत डिस्टर ब्रम में तहोड़ी हो हुआ है यह अपने मदर की रेस्टारंट में इस गैंग्स्टर से मिलता है गैंग्स्टरों से कहता है कि एक आदमी को तुम मुझसे लेकर गए थे इस आदमे का क्या हुआ जो भी सब सेच्वेशन हुई है यह इकसान उसे पता देता है उसे हो हेल्प मांगता है अब टीशू को माने के लिए गैंग्सेरों से हेंप करने माला होता है इसके बाद बॉक्सथ और नारी दोनों खाना खते है क्या तुम मैरे साथ रहोगी मैं तुम्हें सिस्टर की तरह ठीट करूंगी तुम्हारा खैयल रखोंगी तुम्हें बेजूँंगी नारी इस पर कुछ भी नही उसे कहता है यह खाना खाने के लिए रेस्टार्ण में आ जाओ खाना खाने के बाद बॉक्सोन और नारी फेसे स्टीट से चल रहे होते है रहे उसे फेसे टीसोन दिखता है पर इस बार यह पुलिस टेशन के पास ही होते है यह पुलिस टेशन में गुच जाते है बॉक्सोन अपने मदर की रेस्टार्म में आ चुका है टिसू की मदर को भी पता हुता है कि अब इसे सब लोग मार देने वाले हैं टिसू की मदर से खेए थी कि तुम जब चोटे थे तब तुम्हें हमारे डॉर पर कोई छोड़ का चला गया था मेरे हस्बन ने मुझे बताया था कि मैं तुमें नहीं रख सकती है पर मैंने बहुत ही जित की थी मुझे सब मेरी फेंस कहिए दी थी कि ये गलत है इस बच्चे को रखना सही नहीं है पर मैं मेरी जित पर अड़ी रही थी पर मुझे क्या मालूम था कि तुम ऐसे निकलोगे यह सीरियल गिलर है तो इसकी मदर भी इसे हिट करती है वो टीसू का कहती है कि तुम अजीब हो इसी वज़े से तुमारी मदर भी तुमें छोड़ कर चली गई थी टीसू के पीछे जो गैंस्टर होते है वो बैठे हुए होते है और वो कुछ आवाज नहीं कर रहे होते है टीसू यह नोटिस करता है मदर से कहता है इतने शांदी से कैसे खाना खा सकते है यह फिर उटता है और यह गैंगस्टर उसे मारने वाले होते है पर यही सब लोगों को मार देता है टीसु की मदर एक सेगन में अपनी टोन चेंज कर लेती है वो कहती ही की टीसु बहुत ही अच्छा है तो अपनी फैमिली के बहुत ही खैल रखता है टीसु आजने लग जाता है कि उसने अभी इसे फिर से माफ कर दिया है जिस गैंग्स्टर को टीसु ने अभी मारा था इसमें सीख जिन्दा है वो एक बड़ी सी बॉटर लेता है और टीसु को इससे बहुत मारता है टीसु की बॉड़ी को वो फिर उसके ट्रंग में डाल देता है गाड़ी में नारी को टीसु ने रखा हुआ होता है टीसु की मदर फिर नारी को अंदर लेकर आती है उसे कुछ खाने के लिए देती है बॉक्सों के पास पैसे नहीं होते है फिर वो टैक्सी में बेट जाती है टैक्सी वाले को समझ जाता है इसके पास बेसे नहीं है इसे टैक्सी से बाहर निकल रहा होता है पर यह सुन्दी नहीं यह कहती है कि मुझे नारी को बचाना है इकसांग अब नारी को लेकर जाने वाला होता है पर उसके मदर कहती ही कि इसे मत ले कर जाओ नारी उसे बहुत इक्यूट लगती है और कहती ही कि मेरे साथ रह सकती है इससान मानने रहता इन्हें थोड़ी से फाइट हो रही होती है तब ही टीसू आ जाता है जो गैंस्टर जिंदा था उसे वो मार देता है यह सब उससे बहुत ही डर जाते है यह उसे कहती है कि स्माइल कर दो यह लगता है कि टीसू अब इन्हें फिर से माफ कर देगा पर इस बार हिसा नहीं होता यह इन दोनों को मार देता है बॉक्सो न टैक्सि से भागते भागते इस रेस्टोरन में आ जाती है टीसू का ध्यानने होता तो बॉक्सो न एक बड़ी से नाइफ लेती है और असके पेट में डाल देती है टीसू नारी को मारने वाला था उसका गला गोट रहा था तो नारी अब उटने रही बॉक्सो नारी के पास आ जाती है उसे लगता है कि मर गई है और वहार रहने लग जाती है टीसू फिर अपने पेट से चाको निकालता है और उट जाता है इन दोनों में फाइट होती है बॉक्सो न अब बहुत ज़्यादा चेट गई होती है एक चेर से टीसू के सर पर डालती है टीसू जब गेटा है तो गलाग उटकर उसे माession देती है जब फिर से नारी के पास आती है उसे गले लगाती है नारी को फिर होश आ जाता है बॉक्सो न रोने लग जाती है यह फिर एक दोनों को हग करते है नारी उसे कहती है कि में तुम्हारे साथ ही रहूंगी ये दोनों एक दूसरे को I love you कहते है वहाँ फिर वो businessmen आता है जो phone उसे चाहिए था ये phone ने उसे दे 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 इस issue को वो ज़्यादा बढ़ाने ने चाहते है अब नारी स्कूल में जाती है और बॉक्सोन फिर से अपना काम करती है नारी जब स्कूल से वापस आती है तो बॉक्सोन के पास बहुत सारे पैसे होते है बॉक्सोन के दिये कि एक आदमी ने मुझे दिये है ये बहुत सारे पैसे होते है तो इनकी जो financial problem है ये भी अब solve हो चुकी है अब इनकी ट्रोल होते है और ये पैसे उसे कहा से मिले थे ये पता चलता है बॉक्सोन का जो spot था ये इसे अलग आदमी का था ये छोड़ने रही थी इसे trouble हो रहा था तो इसका ओनर उसके पास आया था इसने बॉक्सोन को बहुत सारे पैसे दिये और कहा कि अब ये जगा खाली कर दे पर बॉक्सोन उसका मानी नहीं इन दोनों में fight होगी और फिर से सबजी उसने उसके सर पर मार दी ये ओनर भी इसके लिए कुछ भी नहीं कर पाया ये पैसे भी बॉक्सोन लेकर चली गई होती है ये ये मूवी खतम हो जाती है आज मैंने ये सीरिलर किलर थ्रिलर मूवी एक्स्प्लें की थी ऐसे और कोई मर्डर मिस्ट्री थ्रिलर या साइकोलोजिकल थ्रिलर ऐसे कुछ मूवी होगी तो प्लीज मुझे कॉमेंट में सजेस्ट किजिए अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगाओगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी मूवी लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर देजे और बेल नोट फिशन आइकोन बेदाबाना मत भूलिए यहीं कि आप सबको बहुत सारी मूवी स मिलती रहे हम फिशन मिलेंगे और एक नहीं मूवी साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये